IPL 2023 में 2400 पर किंग्स के लिए X-Factor सावित होंगे ये चार खिलाड़ी निभा सकते हैं Impact Player का रोल जानेंगे कौन है ये खिलाड़ी वीडियो को पूरा देखें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें नोटिपिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूले क्रिकेट से जोड़ी हर एक अपडेट अगर आप सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल को जोईन करें लिंक आपको डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगी IPL 2023 से सुरू होने में अब जादा वक्त नहीं बचा हुआ है आपको बता दें IPL 2023 में हमें कुछ नई नियम देखने को मिलने वाले हैं IPL 2023 में एक ऐसा ही नियम है Impact Player Rule BCCI ने Impact Player Rule को जारी कर दिया है IPL मुकाबलों के दोरान सभी टीमों को 11 खिलाडियों के अलावा चार ऐसे खिलाडियों के नाम देने होंगे जो Impact Player के तोर पर दूसरे खिलाडियों को रिप्लीस कर सकते हैं चैनी सुपर किंग्स की टीम में भी कई ऐसे खिलाड़ी सामिल है जो बतौर Impact Player खेलते हुए नजर आएंगे यहाँ पर पहला नाम है राजवर्धन हेंगर गेकर का राजवर्धन हेंगर गेकर को पिछले सीजन में एक भी मुकाबला खेलने को नहीं मिला था राजवर्धन एक बहतरीन All-Rounder है जो निचले क्रम में बल्लेवाजी के अलावा बहतरीन गेंदवाजी करते हैं राजवर्धन हेंगर गेकर ने घरेलू क्रिकेट में काफी अच्छी गेंदवाजी की है आईपेल 2023 में राजवर्धन को बतौर Impact Player मौका मिल सकता है यहाँ पर दूसरा नाम है प्रसांते सौलंकी का अगर पिछ पर इस्पिन गेंदवाजी को मदद मिलती है तो ऐसे में प्रसांते सौलंकी भी एक बहतरीन विकल्प होंगे प्रसांते सौलंग की एक यूबा इस्पिन गेंदवाज है जिन्होंने पिछले सेजन में भी काफी जादा प्रभावित किया था यहाँ पर तीसरा नाम है सेक रसीद का सेक रसीद वही खिलाड़ी है जिन्होंने अंडर 19 वर्ल्ड कप के दोरा ने काफी सांदार प्रदर्सन किया था सेक रसीद को चैन्ने की टीम ने इसी मिनी आक्सन में खरीदा है सेक रसीद को अगर मौका मिलता है तो वह अपने आपको सावित करना चाहेंगे यहाँ पर चौथा नाम है सिवम दुवे का सिवम दुवे एक बिसफोटक औल राउंडर माने जाते हैं पिछले सीजन में उन्होंने कई बहतरीन पारिया खेली थी इसके अलाबा वो लंबे-लंबे छक्के लगाते हैं पढ़ने पर उन्हें बतौर मैच फिने सर्फ लेंग लेवन के साथ है जोड़ा जा सकता है आपको क्या लगता है कैचेनी सुपर किंग्स की टीम IPL 2023 में खिताब जीत पाईगी आप अपनी राए नीचे कमेंट करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें